हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? तो welcome back to numerical series number part three. ठीक है, तो आज हम लोग बाकी के न्यूमेरिकल्स खत्म करेंगे और इस चैप्टर को हम लोग क्लोज कर देंगे। I hope आपको बाकी के न्यूमेरिकल समझ में आ गए होंगे। तो पिछली बार हम लोग ने कौन कौन से न्यूमेरिकल्स किए थे? हम लोग ने पंद्रहवें नंबर से नाइनटीन नंबर तक का सम कर लिया था। ओके, मैंने आपको होमवर्क दिया था कि नाइनटीन सम का आपको आंसर बताना है। ठीक है, बहुत बच्चों ने बताया, बहुत बच्चों ने नहीं बताया, तो देख लो आंसर अच्छे से चेक कर लेना। आगे वाला अब आज हम लोग करने वाले ट्वेंटी सम से स्टार्ट करेंगे और लास्ट वाला सम तक सॉल्व करके आपको मैं दे दूंगा। तो देखो ट्वेंटी सम क्या है, अगर आप लोग पहले मैं बता दूं, अगर वीडियो पे नए हो, चैनल पे नए हो, तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो। अगर वीडियो अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक करके चले जाना। ठीक है, चलिए स्टार्ट कर दे। ट्वेंटी सम देखो क्या बोला गया है। A violin string vibrates with the fundamental frequency of 440 hertz. What are the frequency of first and second overtone? ठीक है, देखो यहाँ पर क्या क्या दिया गया है, गिवन लिखते हैं समझते हैं। एक वायलिन का दिया एग्जाम्पल। अभी वायलिन में देखो क्या क्या बोला गया है, हमारे पास फ्रीक्वेंसी दी है 440 हर्ट्स। ओके, गिवन में दिया है 440 हर्ट्स, हमें फाइंड आउट करना है N one and N two, first overtone and second overtone. हमारे पास फॉर्मूला है स्ट्रिंग के लिए, हमारे पास फॉर्मूला था for string N P is equals to P plus one into N. याद आया ये फॉर्मूला? याद आ रहा है कि नहीं ये वाला फॉर्मूला? ये वाला फॉर्मूला मैंने आपको लिख के दिखाया था। अभी इसके लिए फॉर स्ट्रिंग, हाँ फॉर स्ट्रिंग, ठीक है, हम लोग ने वाइब्रेशन निकाला था, वाइब्रेशन प्रोड्यूस इन स्ट्रिंग, तो वही वाला फॉर्मूला है फॉर पी एन के लिए, पी एच के लिए, तो हम लोग ये सब निकाल सकते हैं। तो अभी हमारा क्या है फर्स्ट के लिए, तो फर्स्ट ओवरटोन के लिए हमारे फॉर्मूला क्या आ जाएगी वन प्लस वन, एन का वैल्यू क्या है फोर फोर्टी, एन का वैल्यू क्या है फोर फोर्टी। तो यहाँ पर हम लोग ने रख दिया two into four forty, answer क्या मिलेगा हमें, जल्दी बोलो एट एटी, करेक्ट। पहला हमें आंसर मिल गया। सेकंड आंसर क्या है हमारे पास, एन टू फाइंड आउट करना है। क्या करना है हमें, एन टू फाइंड आउट करना है। एन टू के लिए two plus one into four forty, okay, ये क्या आ जाएगा three into four forty, three into four forty, जल्दी बोलो ट्वेल्व, कितना आ जाएगा थर्टीन ट्वेंटी, करेक्ट। हो गया सॉल्व। इतना सा सम था, आप लोग बिना मतलब का टेंशन लेते हो। एक ही चीज़ गिवन थी लेकिन बहुत ईजी क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। चलिए आगे का सम करते हैं without wasting your time. Twenty one, twenty one वाला sum. A set of eight tuning fork is arranged in a series of increasing order of frequency. Each tuning fork gives 4 beats per second with the next one and the frequency of the last fork is twice that of the first. Calculate the frequency of the first and the last fork. चलो थोड़ा सा डिफिकल्ट है लेकिन इजी क्वेश्चन है। आठ फोक दिया है जो कौन से ऑर्डर में है कि भाई इंक्रीजिंग ऑर्डर में फ्रीक्वेंसी क्या कर रही है, इंक्रीजिंग कर रही है। ठीक है, तो हमें फर्स्ट और लास्ट का हमें खाली ये करना है, टेंशन है हमारे पास, वही हमें सॉल्व करना है, उसी का हमारे पास सोल्यूशन आना चाहिए। तो गिवन that, given हमें क्या क्या है कि एन वन की फ्रीक्वेंसी क्या है, कम है कंपेयर टू एन टू, कम है कंपेयर टू एन थ्री। आप लोग ऐसे भी लिख सकते हो कि एन वन की कम है, फिर एन टू की इससे ज़्यादा है, फिर उसकी ज़्यादा है, फिर उससे ज़्यादा है, फिर उससे ज़्यादा है, लास्ट तक की सबसे ज़्यादा है, ठीक है, एंड सो ऑन। कभी तक हमारे पास आठ है तो आठ के लिए एन एट आ गया। ओके, तो हमें पता है चेंज इन फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या आ जाएगा, चेंज इन फ्रीक्वेंसी कितना हमारे पास फोर हर्ट्स का। क्वेश्चन में दिया है, अच्छे से पढ़ना। क्वेश्चन में देखो मैं क्या बोला गया है, आठ ट्यूनिंग फोक है, आठ ट्यूनिंग फोक में हमारे पास चेंजेस क्या क्या आ जाएंगे कि हमारे पास हर ट्यूनिंग फोक कितना बिट्स बना रही है, चार बिट्स बना रही है पर सेकंड में, तो हमें ये पता है। और हमें क्या पता है, जल्दी बता दो, और हमें क्या पता है, हमें ये पता है कि एन एट कितना है, ट्वाइस है एन वन के। और हमें क्या पता है, एन एट जो लास्ट वाला फोक का फ्रीक्वेंसी है वो ट्वाइस है फर्स्ट वाले फोक्स के, फोक की फ्रीक्वेंसी का। तो हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें फर्स्ट वाले का फ्रीक्वेंसी एंड एट्थ वाले का फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करना है। ओके, तो चलिए करते हैं N two minus N one. चलो यही फॉर्मूला है, फॉर्मूला है किसका, चेंज इन फ्रीक्वेंसी का। चेंज इन फ्रीक्वेंसी कितनी दी है अपने को, फोर हर्ट्ज दी है, तो फोर हर्ट्ज अपने पास वैल्यू है। तो N two minus N one कितना है, फोर हर्ट्ज है, कितना है, फोर हर्ट्ज है। तो यहाँ से मेरे पास एक फॉर्मूला बन जाएगा, एन टू के लिए क्या बन जाएगा, four times of plus N one बन जाएगा। ये एक मेरे पास फॉर्मूला बन गया। आगे देखो, आगे हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट देखो, N three minus N two. अभी हम लोग देखो एक एक माइनस करते जाएंगे, एन थ्री माइनस, पहले इससे इस माइनस किया, इसको इससे, फिर इसको इसके लास्ट तक जाएंगे। यहाँ पर क्या आ जाएगा फॉर्मूला में, N three minus N two, change in frequency, ये भी मुझे क्या देगा, चेंज इन फ्रीक्वेंसी, हमें पता है फोर है वो, तो N three minus N two वो क्या दे देगा मुझे, यहाँ से मैं एन थ्री के लिए फॉर्मूला बना लूँगा, ठीक है। तो एन थ्री क्या आ जाएगा, four times of four time four plus N two आ जाएगा। एन टू का फॉर्मूला क्या बनाया था हमने यहाँ पर, four times of N one बनाया था, तो एन थ्री क्या आ जाएगा, N three is equals to four times of क्या आ जाएगा यहाँ पर, फोर प्लस एन वन आ जाएगा। यहाँ पर उठा के मैंने यहाँ पर रख दिया फॉर्मूला। ओके, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है फॉर प्रॉब्लम। तो यहाँ पर देखो, अगर हम लोग ने यहाँ पर इसको सॉल्व किया, इसको सॉल्व किया तो हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर देखो टू टाइम्स ऑफ फोर है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू टाइम्स ऑफ फोर में मतलब एट टाइम्स आ गया, यहाँ पर eight, four plus four eight आ गया। कोई प्रॉब्लम, यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो एट प्लस, यहाँ पर आप लोग क्या लिख सकते हो, टू टाइम्स ऑफ फोर लिख सकते हो, टू टाइम्स ऑफ फोर लिख सकते हो, इंटू एन वन कर सकते हो, सॉरी प्लस एन वन कर सकते हो, या फिर फोर प्लस फोर एट कर सकते हो, ठीक है। समझ में आ रही है बातें कि टू प्लस फोर करोगे, टू इंटू फोर करोगे तो और प्लस एन वन करोगे तो आपको एन थ्री मिल जाएगा, या फिर आप लोग यहाँ पर प्लस करोगे, दोनों हमें एक ही चीज़ देने वाली है। यहाँ पर भी एट मिलेगा, यहाँ पर भी एट मिलेगा। अभी बोलने का मतलब क्या है यहाँ पर, सिमिलरली अभी हम लोग ऐसे सबका सबके लिए तो करते नहीं रहेंगे हम लोग, तो सिमिलरली किसके लिए अभी देखो हम लोग सॉल्व करेंगे, इसके लिए हम लोग एन एट के लिए सॉल्व करेंगे। एन एट के लिए जैसे एन थ्री के लिए टू आ गया, एट के लिए क्या आ जाएगा, एक नंबर कम आ जाएगा, ठीक है, करेक्ट है। यहाँ पर देखो अगर आप लोग इसके आगे सॉल्व करोगे तो आपको एन फोर के लिए क्या मिलेगा, एन फोर के लिए आपको मिलेगा three into four plus N one, क्या मिलेगा आपको, एन वन मिलेगा। वैसे अगर हम लोग एट के लिए निकालेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, generalise formula seven into four N one, seven into four plus N one मिलेगा। सॉरी यहाँ पर प्लस लिखना मैं भूल गया, प्लस एन वन मिलेगा, करेक्ट है। तो अब इसको अगर जब हम लोग सॉल्व करेंगे, इसको मैं अच्छे से लिख दूँ, N eight is equals to eight into four in plus N one. तो एट इंटू फोर कितना हो जाता है जल्दी बता दो, एट इंटू फोर कितना हो जाता है ट्वेंटी एट, सॉरी एट लिख रहे हैं हम लोग, sorry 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 extremely sorry, seven four ज़ा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट आता है, ठीक है, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो twenty eight into plus N one. अभी एन वन का वैल्यू क्या है आपको पता नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे अभी बता दो आप लोग ही जल्दी से। अभी हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, हमें क्या पता है, हमें एक चीज़ पता है कि भाई कि एन एट जो है वो two times of N one है, वो क्या है two times of N one है, तो वही हम लोग यहाँ पर रखेंगे। तो अभी देखो यहाँ पर हम लोग क्या रखने वाले हैं, हमें पता है कि एन वन क्या है two times of N one, ठीक है, एन एट क्या है two times of N one है, ओके। तो अभी देखो इसको हम लोग कैसे यूटिलाइज करेंगे और यहाँ पर हम लोग वैल्यूज़ कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो अभी मैं एन एट की जगह पे two times of N one लिख सकता हूँ, तो यहाँ पर देखो मैं क्या लिख दूंगा, यहाँ पर इसकी जगह पे मैं ये लिख दूंगा, तो यहाँ पर देखो two N one is equals to twenty eight plus N one लिख दूँ, कोई इसमें प्रॉब्लम, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अभी ये मेरा इस साइड आ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, two N one minus N one is equals to twenty eight, ये क्या बन जाएगा हमारे पास एन वन, तो एन वन का वैल्यू क्या आ जाएगा ट्वेंटी वन हर्ट्स, दो में से एक गया तो एक बचा, तो यहाँ पर बन गया एन वन का वैल्यू। एन वन का वैल्यू कितना बना, सॉरी अभी देख लो, एन वन का वैल्यू कितना बना हमारे पास ट्वेंटी एट हर्ट्स बना। समझ में आ रही है बातें पक्का। आगे चले, आगे अभी हमें फाइंड आउट करना है, हम लोग ने एन वन फाइंड आउट कर लिया, हमें फाइंड आउट क्या करना है एन एट। एन एट क्या है two times of N one है, तो एन वन की वैल्यू हमें मिल गई कितनी है ट्वेंटी एट है, तो टू टाइम्स कर लो मल्टीप्लाई, कितनी बन जाएगी हमारे पास जल्दी बताओ, फिफ्टी सिक्स हर्ट्स बन जाएगी पक्का। तो ये लो मिल गया हमें फर्स्ट और लास्ट वाली हार्मोनिक्स का क्या है फ्रीक्वेंसी, पक्का। समझ में आ रहा है क्या बोला मैंने। चलो आगे करते हैं, आगे वाला सम सॉल्व करते हैं अभी हम लोग ट्वेंटी टू वाला सम। अभी देखो ट्वेंटी टू वाला सम देखो क्या बोला गया है, सोनोमीटर के ऊपर है, और sonometer wire is stretch by tension of forty newton, it vibrates in unison with uniform with a tuning fork of frequency three eighty four hertz. How many number of beats get produced in 2 seconds if the tension in the wire is decreased by 1.24 Newton? अभी देखो यहाँ पर अच्छे से सुनना क्या क्या दिया है इसमें। तो यहाँ पर ये सम नंबर 22 है, सम नंबर 22 में देखो क्या क्या दिया है हमारे पास। हमें दिया है 21, पहले टी एन दे दिया है, कितना न्यूटन बोला है 40 न्यूटन। इसको 9.8 से हमें कोई मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, लोड नहीं दिया ये हमें, ठीक है, हमें डायरेक्ट टेंशन बताया है। उस टाइम पे फ्रीक्वेंसी कितनी है three point three four three eight four hertz, okay. T two क्या है हमारे पास, टी टू है फोर्टी न्यूटन माइनस कितना डिक्रीज किया वन पॉइंट टू फोर डिक्रीज किया, तो ये कितना बन जाएगा हमारे पास थ्री एट सेवन सिक्स हर्ट्ज बन जाएगा, सॉरी न्यूटन बन जाएगा। क्या बन जाएगा वो thirty eight point seven six newton बन जाएगा। मतलब टी वन और टी टू की वैल्यू अपने को मिल गई। फाइंड आउट क्या करना है हमें, एन टू का वैल्यू फाइंड आउट करनी है। क्या करनी है हमें, एन टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। इसके लिए हमें फॉर्मूला बताना चाहिए, N is equals to one upon two L under root T upon M.
ठीक है। Where N is directly proportional to root of T, ठीक है, स्क्वायर रूट ऑफ टी। तो इसको देखो, इसके लिए हम लोग ने वेरिफिकेशन लॉ किया था, उस लॉ का वेरिफिकेशन क्या मिला था, N one upon N two is equal to square root of T one upon T two, ये हमें वेरिफिकेशन मिला था। तो अब इसको जब हम लोग वेरीफाई करेंगे तो हमारा पास क्या आ जाएगा, वेरीफाई करने के बाद में हमें इसका रेशियो चाहिए। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, स्क्वायरिंग, यहाँ पर वैल्यूज रख दो फटाफट, N one N two is equals to, यहाँ पर टी वन का वैल्यू क्या है फोर्टी, टी टू का वैल्यू क्या है thirty eight point seven six, ठीक है। ये वेरिफिकेशन किया था हम लोग ने, सोनोमीटर का क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग डिवाइड कर लो, तो डिवाइड करने के बाद में हमें आंसर क्या मिला आपको, देखो क्या मिल रहा है आंसर, मुझे मिला one point zero two six, one point zero three two, three two मिला। अब इसका स्क्वायर रूट देखोगे आप लोग लॉग टेबल में जाके स्क्वायर रूट में देखोगे कि इसकी वैल्यू क्या है, तो आप लोग को अच्छे से मिल जाएगा, ठीक है। तो उसका आपको क्या वैल्यू क्या मिलेगी, वन पॉइंट ज़ीरो वन सिक्स मिलेगी, क्या मिलेगी, वन पॉइंट ज़ीरो वन सिक्स। आगे हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें फाइंड आउट करना है एन टू, हमें फाइंड आउट क्या करना है एन टू। तो हमें क्या मिला है, N one upon N two मिला, वो कितना है zero point sorry one point zero one six है, ओके। हमें एन टू फाइंड आउट करना है, मतलब ये यहाँ पर चला जाएगा, ये यहाँ पर आ जाएगा, तो N one upon one point zero one six is equals to N two. N one का वैल्यू क्या है थ्री एटी फोर, तो यहाँ पर हम लोग रख देते हैं N two is equals to three eighty four divided by one point zero one six. अभी यहाँ पर देखो अप्रॉक्सीमेटली अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर वन ही है, वन है तो समथिंग डिवाइडेड बाय वन, तो यही आ जाएगा हमारे पास आंसर। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पर अच्छे से देखें, अच्छे से आप लोग कैलकुलेट करो, इसको भी आप लोग कंसिडर करो वन पॉइंट सिक्स को और डिवाइड करो, तो आपको आंसर मिलेगा, आपको आंसर मिलेगा थ्री सेवेंटी एट हर्ट्स। क्या मिलेगा आपको, थ्री सेवेंटी एट हर्ट्स। बहुत बच्चे यहाँ पर डायरेक्ट अप्रॉक्सीमेशन भी ले सकते हैं, लेकिन अप्रॉक्सीमेशन मत लेना, यहाँ पर आप लोग डिवाइड कर लो, पॉइंट वन सिक्स भी है, तो यहाँ पर आपको मिलेगा थ्री सेवेंटी एट हर्ट्स। अभी हमें निकालना है कि डिफरेंस कितना है, दोनों फ्रीक्वेंसी के बीच में डिफरेंस कितना है। तो N one minus N two कर लो, या फिर मॉड में डाल दो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वॉल्यूम है वैसे भी पॉजिटिव मिलनी चाहिए। तो three forty eight minus three seventy eight, हमें क्या करना है, बड़े टर्म में से छोटा टर्म माइनस करना है। याद रखना चेंज में हमें बड़े टर्म में से छोटा टर्म माइनस करना है। तो हमें कितना आ जाएगा यहाँ पर डिफरेंस बताओ कितना आ गया, सिक्स बीट्स पर सेकंड का डिफरेंस आ गया, सिक्स बीट्स पर सेकंड का हमें डिफरेंस मिल गया, ठीक है। इतना हमारे पास चेंज इन फ्रीक्वेंसी आ रही है, ठीक है। चेंज इन फ्रीक्वेंसी निकालना मैंने आपको दिखा दिया था, समझ गए थे आप लोग ये फ्रीक्वेंसी कैसे करना है, ठीक है। यही अपना फॉर्मूला था, N is equals to N one minus N two, यही फ्रीक्वेंसी निकालने का फॉर्मूला था। यहाँ पर चेंज इन नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, तो भी चलेगा। अभी हमें क्या करना है, और एक हमें क्वेश्चन पूछा गया है, in two seconds number of beats produces are, दो सेकंड में कितना प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो नंबर ऑफ बीट्स निकालना है, एन निकालना है, तो क्या करना है, टू इंटू ये जो हमारे पास एन आ गया कि दो सेकंड में कितना आ जाएगा, तो दो सेकंड में हमारे पास कितने बीट्स बनेंगे, two into six twelve, two six जा ट्वेल्व बीट्स हमारे फॉर्म होने वाले। कितने होने वाले, ट्वेल्व बीट्स हमारे फॉर्म होने वाले। बातें समझ में आ रही है, ठीक है, 12 बीट्स हमारे फॉर्म होने वाले हैं। चलो समझ में आ गया ये क्वेश्चन। कुछ भी अगर डाउट हो तो पूछ लेना, ठीक है, कहीं पर कन्फ्यूजन हो तो भी आप लोग पूछ सकते हो। अभी देखो 23 वाला सम हम लोग देखते हैं आगे, ये रहा आपके सामने। अभी 23 वाला सम एकदम ईजी है, ये वाला हम लोग ने किया है। क्या बोलता है, a sonometer wire of length 0.5 metre is stretch by a weight of 5 K G, the fundamental frequency is 100 hertz, calculate linear density wire. ठीक है, तो ये वाला सम हम लोग ने, ये जो 23 वाला सम है ये हम लोग ने सॉल्व एग्जाम्पल में किया है। ये हम लोग ने ऐसे टाइप का सम सॉल्व एग्जाम्पल में किया है, जहाँ पे हम लोग ने एम का वैल्यू फाइंड आउट किया था। फॉर्मूला क्या था, N is equals to L upon two, one upon two L under root T upon M. ठीक है, सब वैल्यू रखोगे, स्क्वायरिंग कर लोगे, एम को इस साइड ले लोगे, बाकी फॉर्मूला बना लोगे। एन इज इक्वल्स टू, यहाँ पर स्क्वायरिंग बोथ साइड ले लोगे, वन अपॉन टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा, एल स्क्वायर आ जाएगा, टी अपॉन एम आ जाएगा। एम को यहाँ पर ले लोगे तो M is equals to T upon four L square N आ जाएगा। यहाँ पर भी आपको वैल्यू रखनी है, टी की रखनी है, एल की रखनी है, एन की रखनी है, आपको लीनियर डेंसिटी मिल जाएगा। बातें समझ में आ गई, सॉल्व करके मुझे आंसर बताना। लास्ट सम चलते हैं इस सम का, इस, इस पूरे सेशन का लास्ट सम करते हैं, ट्वेंटी फोर्थ वाला sum. A string of guitar is 80 centimetre long, ठीक है, और hand has a fundamental frequency of 112 hertz. If a guitarist wishes to produce a frequency of 160 hertz, where should the person press the string? अभी कहाँ पे, कौन से लेंथ पे पर्सन को स्ट्रिंग रखना चाहिए ताकि वो 160 हर्ट्ज प्रोड्यूस कर सके। तो देखो क्या क्या दिया है हमें हमारे पास। एन वन दिया है 112 हर्ट्ज, एल टू दिया है हमारे पास 80 सेंटीमीटर, ठीक है, 80 सेंटीमीटर में रखा तो हमारे पास 112 हर्ट्ज निकला। एन टू बोला गया है कि 160 हर्ट्ज होगा, तो हमें बताओ कि हमें उंगली कहाँ पर रखनी है, मतलब एल टू हमें कहाँ पर रखना है। तो इसके लिए भी फर्स्ट लॉ हमें पता है स्ट्रिंग का, वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग का फर्स्ट लॉ क्या है कि एन एल क्या होता है हमारे पास, कांस्टेंट होता है, ठीक है, एन एल क्या होता है हमारे पास, कांस्टेंट होता है। तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि N one L one is equals to N two L two, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, N one L, N one L one, यहाँ पर L two by L one, ये फॉर्मूला बन गया हमारे पास। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लोगे तो ये फॉर्मूला बन गया। आपके पास क्या क्या गिवन है, आपके पास सब कुछ दिया है तो उसकी वैल्यू रख लो। यहाँ पर फॉर्मूला क्या बन जाएगा, एल टू, इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दोगे तो L one N one divided by N two, okay. तो यहाँ पर एल वन की वैल्यू रख दो, एल वन की वैल्यू कितनी है, एटी सेंटीमीटर है, एन की, एन वन की वैल्यू कितनी है, एक सौ बारह, एन टू की वैल्यू क्या है, एक सौ साठ। समझ में आ गया। तो यहाँ पर आप लोग क्या करोगे, जल्दी बता दो, जल्दी से सॉल्व करो जल्दी से, ठीक है। यहाँ पर एटी वन जा एटी टू जा, समझ में आ गया, one one two divided by two, ये कितना आ जाएगा, जल्दी कितना आ जाएगा, जल्दी बताओ। वन जा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, फाइव जा टेन, यहाँ पर वन चला गया, सिक्स जा, फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर। कहाँ पर रखना पड़ेगा गिटारिस्ट को हाथ, 56 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे हाथ रखेगा तो फ्रिक्वेंसी कितनी प्रोड्यूस होगी, 160 हर्ट्ज प्रोड्यूस होगी। बातें समझ में आ गई पक्का? कोई डाउट, कोई डाउट हो तो आप लोग मुझे पूछ सकते हो। इस सेशन को यहीं पर एंड करते हैं, ये चैप्टर हम लोग क्लोज कर देते हैं। अगर फिर भी कुछ डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में करके पूछ सकते हो। पढ़ाई करते रहिए, मिलते हैं next time, bye, take care.